दर्भंगा जिले के हाइगाट प्रखंड में मकसूदपूर गाफ में बीतिर अविवार को शराब पीने से तिन लोगों की माउप हो गई थी जिसके बाद से शराब बंदी को लेकर आरूप प्रत्यारोप का दौर शुरू है इसी कड़ी में बिहार वधान सभा की निता प्रतिपक्ष विजे कुमार सिनहा दर्भंगा की हाइगाट की मकसूदपूर गाफ पहुचकर पढ़ित परिवार से मुलाकात कर राज सरकार से आर्थिक मदद की मांगी है वही मीडिया से बात करते हुए विजे कुमार सिनहा ने कहा कि इस मामले को प्रेशासन पूरी तरस दबाने में लगे हैं मुखी मंदरी का यहाँ शराब बंदी नीती इनके सरकार में बैठे लोग ही कर रहे हैं तथा इसकी कमाई का जर्याब बना लिया है वही विजे कुमार सिनहा ने कहा कि महागट बंदन के लोग शराब बंदी को अपना रोजगार बना कर अपना एक उध्योग चला रहे हैं अधिकतर सत्ता में बैठे लोग दारू बालू के खेल में लगे हैं उनके रहती कोई नैतिक अधिकार नहीं है वही उन्होंने कहा कि सत्ता में रहने का इनको कोई अधिकार नहीं है इनको हटाने तक हम लड़ाई लड़ेंगी इनको विवश कर देंगे कि बिहार की गाड़ी छोड़े क्योंकि बिहार के अनात बच्चे और विद्वा का आसून बहरी लोगों को नजर नहीं आ रहा है बिहार स्टेट हैड दिवेंद्र कुमार ठाकूर के रिपोर्ट पूरी तरह से परसासन के लोग इसको दबाने में लगे हैं मुक मंत्री जी का ये सराब बंदी नीती इनके सरकार में बैठे लोग ही फिल कर रहे है और ये कमाई का जड़िया बना लिया है ये महा गठबंधन के लोग इससे अपना एक रोजगार एक उद्योग चला रहे हैं सराब के नाम पर अधिकतर सत्ता में बैठे लोग दारू बालू के खेल में लगे हैं और इस खेल के कारण एहाँ पर एक अपराधियों का गिरोख खड़ा करके समाज के अंदर अपराध भी करवा रहे हैं हत्या परन लूट बलतकार का खेल भी केल रहे हैं और दस्तत पैदा कर रहे हैं भाजपा कुछ करेगी क्या इसके लिए निश्चित तोर पर भाजपा ने ही इनको विवस किया था सारे हमारे विधान मंडल दल के सदा साहेत याद होगा छपड़ा के अंदर सरक से सदन तक हम विवस करेंगे कि ये भरष्ट पदाधिकारी को उपर कारवाई करें और सत्ता में बैठे जिनको अपराधि और भरष्टाचारी मानसिक्ता के लोग हैं जो दारू बालू और जमिन मापियागिरी से जुरे लोग हैं उसके रहते ये बंद नहीं हो सकता इनको कोई नईतिक अधिकार नहीं है सत्ता में रहने के लिए सत्ता से हटाने तक हम लराई लरेंगे और इनको वीवस कर देंगे कि वियार की गद्दी अब छोड़ें क्योंकि वियार के अनात बच्चे और विधवा का रूदन उन बहरे लोगों को नहीं जा रहा लेकिन हमारी जिम्यवारी है विपक्ष के नाते कि इस आवाज को सदन मैं तक भी लरेंगे और सरक तक में भी लरेंगे देखें यह कानून पूरु तरह से फेल हो चुकी है जिस समय इसाराबंदी की नीती आये ती विपक्ष में मैंता हमारा ही प्रस्ता होता हमने सदन के अंदर हमने कहा था कि आपकी नीती में बहुत सारा जोल है नियत साप नहीं है ये सफल नहीं हो पाएगा क्योंकि आपका जो तंत्र है वो भरष्ट आचारियों की जामात है उस समय भी सोलह में हम विपक्ष में थे लेकिन ये सरकार अपनी अंकार में सराब बंदी हो लोग को राहत मिले हमने साथ दिया समर्तन किया लेकिन सत्ता में बैठे लोग ही जब सराब बेचवाने का काम करें सराब की नीती को विफल करने का पढ़ियास करें तो कैसे सफल होगा संसोधन तो कही बार संसोधन हुआ है लेकिन कहा सफल हो रहा है क्योंकि यह सरकार की नियत में खोंट है इसलिए सफल नहीं हो सकता इनको मुआवजा के साथ-साथ रोजगार में भागिड़दारी और ब्रहस्ट पतादिकारी जिस चेतर में सराब मिल रहा है और सराब के नाम पर इनको मामला को दबाने का खेल खेल रहा है इसे लोगों पर कारवाई करी